चंडीगर में मीडिया से बाचित करते हुए परदेश के ग्रह मंत्रिय निल्वीच ने कहा कि करोना के बढ़ते संक्रमन पर रोक लगाने के लिए सरकार द्वारा करोना कर्फ्यू लागू किया गया है इसके लिए सभी अधिकार्यों को दिशा निर्देश दे दिये गए हैं कि वे सकती से कर्फ्यू को लागू करे इस दोरान कोई भी कर्फ्यू का उलंगन करे तो उसके खिलाव सकत कारेवाही की जाएगी ग्रेह मंत्री ने बताया कि करोना करफ्यू के दुरान नोन असेंसियल चीजों के अलावा सभी असेंसियल चीजों पर कोई रोप नहीं लगाई गई है वही कानून और विवस्था में शामिल लोगों के लिए भी इस दुरान छूट रहेगी विजने करोना वैक्सीन को लेकर यही कहा कि लोगों को अफवाव पर ध्यान नहीं देना चाहिए बलकि करोना उत्सों में भाग लेकर अधिक से अधिक लोगों को वैक्सीन लगवारी चाहिए मही करोना के सभी प्रोटोकोल का भी ध्यान रखना चाहिए किसी परकार का हमारा फैंसला है हम लोगडाउन नहीं लगाएंगे क्योंकि हम चाहते हैं कि जिन्दगी भी चलती रहे और जिन्दगी बचती भी रहे इसलिए कोई किसी में प्लाइन करने की कोई अवश्यक्ता नहीं है सारे कारोबार यतावत चलेंगे इंडस्ट्री भी यतावत चलेंगी जो नाइट शिफ्ट के हैं वो करमचारी नोवजे से पहले अपनी फैक्टरी में पहुंच सकते हैं वो सुबह पांस वजे के बाद उचूटी कर सकते हैं इसलिए कहीं पर कोई विगन पैदा नहीं होगा हम चाहते हैं कि कारोबार काम धंदे वैसे ही चलते रहें और थोड़ा साल लोगों के उपड़ इसका असर भी रहें कि इतनी ब्हंकर बिमारी फैली हुई है और हम इसके लिए चोकस रहें हम इसके और भी हमने अदेश दिये हमने लोगों के इकठा होने पर भी रोक हम सकती हैं और हिंट्राल में 200 में दो इकठा हो कते हैं इसके अचिछ others क कुछ जारी कि ए हैं additional chief secretary home को, additional chief secretary health को, additional chief secretary local bodish को कि वो अपने अधिकारियों के माद्यम से जो क्रोना प्रोटोकॉल है वो सक्थित हैं implement करने की कोशिज करें लोगों से हम कोई लोग डॉन नहीं करना चाहते हैं हम सकती से बिमारी पर नेंतरन करना चाहते हैं तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर बुग करें